साथ्षिकाल दखालस टीवी देख रहे हो मैं राहूल काला ते एक वड़ी खवर है कि पाकिस्तान दे पंजाब दे विच यानि की लेंद पंजाब दे विच होना उना दी असेंबली दे अंदर पंजाबी जड़ी है उसनों मन्जूरी दे दी गई है यानि के होना उत्थों MLA अपनी पार्लिमेंट दे विच वी पंजाबी च संबोधन कर सागदेने पंजाबी दे विच पाशन दे सागदे है पंजाबी दे विच कोई वी बेल पेश कर सागदेने इस तो पहला लेंद पंजाब दी असेंबली दे विच पंजाबी नू मन्जूरी नई सी दिती किते पंजाबी बोलन दी जड़ी आए ओ इजाज़त मिल दी सी इसाधि पंजाब दी असेम्essa by शिर्फ इंगजिश टे उर्दू यानी की साधी पाशा दे विच चाहिए अपना संबोधन किता जानदा सी जा फिर पाशन देता जानदा सी जा कोई भी बिल लेके आना ओ पेश करनू जड़ाया इंगलिश ते उर्दू दे विच ही पाशा जड़ी या ओ वर्ती जानदी सी पार हुण इस दे विच वड़ा सोद किता गया बित देन वड़ा स सोद होया ते पंजाव असेंबली दे स्पीकर मलिक मोहमद एहमद खान इना ने हुण जो इना दी अगवाई वाले सदन दी विशेश कमेटी ने हुण ए सारियां सोदा नू मंजूरी दे दिती है ते इस दिनाली ही हुण मेंबर अंग्रेजी ते उर्दू दे नाल नाल पं वाती दे विच अपना संबोधन कारसाग देने जाने की पंजाबी समेत चार होर पाशामानू मंजूरी दे दिती गई है इस तुलावा जेकर देखे जावे तां संसद पवंद माफ करना पंजाबी पार्लीमेंट दे विच जड़ा है ये मुद्दा काफी उजागर होया सी बिते दिन आसी सोशल मीडिया ते काफी रिलना देख रहे सी कि एक उना दा जड़ा मेंबर होंदा है और पंजाबी दे विच बोलना शुरू करदा था उस दे उपर अबजेक्शन किता जान दा फिर उस मेंबर ने कहा सी कि मैं पंजाबी यां पंजाबी मेरी मां बोली है ते मैं पंजाबी दे वेच गल करांगा उस तो बाद ये मुद्दा जड़ा है पाकिस्तान पंजाब दे वेच काफी चर्चा दा विशा रहा काफी इस मुद्दे दे उपर सियासत भी होई है ता हून जाके पंजाब लेंद पंजाब दी असेंबली ने पंजाबी समेत होर इतिहास रचा गया कि पहली वार कोई मेला मुख मंत्री बनी है मुख मंत्री मरियम नवाज जड़ी है ओ एथे हून सीम दे ओदे ते है ते वकाइदा तौर दे उपर इनना दी अगवाई दे विच ही पंजाब जड़ा है चल रहा है लेंद पंजाब दा ते एथो दे प्र है ओ मानता दे दिती गई है हून जड़े पंजाब सुबा है लेंदा उस दे वेचे जड़े जड़े वी वदाएक मेंबर अपना पंजाबी दे विचे बोलना चांदे है उना नू हून सिद्धा स्पीकर तो प्रमिशन लेंदी लोडनी पेगी अपना संबोधन पंजाब बिन अच्च जगते बिन रोक टोक तों शुरू कर सकते ने